सुप्रभात बच्चों, मैं R.N. Lal, प्राथमिक शिक्षक, केंद्रीय विद्यालय, न्यू कैंट, प्रयागराज से। प्यारे बच्चों, आज हम रिमझिम भाग पाँच, हिंदी के पाठ एक, राख की रस्सी नामक पाठ में आए हुए शब्दार्थ या कठिन शब्दों के अर्थ समझेंगे। बच्चों, इन कठिन शब्दों के अर्थ समझ लेने के बाद इस पाठ को समझने में हमको बहुत आसानी होगी और पूरी कहानी हमारे समझ में आ जाएगी। तो आइए बच्चों, देखते हैं कठिन शब्द और उनके अर्थ। शब्दार्थ। बच्चों, पहला शब्द है मशहूर। बच्चों, मशहूर का मतलब होता है प्रसिद्ध। अगला शब्द है चालाकी। चालाकी का मतलब होता है चतुराई। अगला शब्द है टिकना। बच्चों, टिकना का अर्थ होता है रुकना। चैन। चैन का अर्थ होता है आराम। चिंता। चिंता का मतलब होता है सोच। शहर। शहर का अर्थ होता है शहर या बाजार। वरना। वरना का मतलब होता है नहीं तो। हाजिर जवाबी। हाजिर जवाबी तुरंत उत्तर देना, इसका मतलब होता है तुरंत उत्तर देना। वापस। वापस का मतलब होता है बच्चों फिर से लौटना। घुसना। घुसना का अर्थ होता है अंदर जाना। रवाना किया। रवाना किया का अर्थ होता है भेज देना। बोरे। बोरे का मतलब बच्चों एक बड़े थैले जूट के, जिसमें आप लोग देखते होंगे कि राशन, गल्ला आदि, चीनी आदि पैक होकर के आती है। हल। हल समाधान। हाल। हाल माने स्थिति। दुखी। बच्चों, दुखी का मतलब परेशान। आप बीती। आप बीती का मतलब होता है खुद के साथ होने वाली बात। बच्चों, यकीन। यकीन का मतलब होता है विश्वास। सौंप कर।
देकर। सौंप कर का मतलब होता है देकर। कभी कभी आप लोग कहते हैं ना कि ये काम हमने आपको सौंप दिया या ये चीज़ हम आपको दे दी, इसका मतलब होता है देकर। मदद मदद का मतलब होता है सहायता। विजयी भाव विजयी भाव का मतलब होता है जीत की खुशी। दोबारा दोबारा मतलब होता है पुनः या फिर से। संदेश संदेश का मतलब होता है सूचना या खबर। गला का मतलब है गर्दन। मंजूर मंजूर का अर्थ होता है मान लेना। समेत समेत मतलब होता है बच्चों के साथ। चकित चकित का मतलब होता है हैरान। धरी धरी का मतलब होता है रखी। गंवाए गंवाए का अर्थ होता है नष्ट किए या खोए। वक्त वक्त का मतलब होता है बच्चों समय। प्रस्ताव प्रस्ताव का मतलब होता है मांग। असंभव असंभव का मतलब होता है बच्चों नामुमकिन। धूमधाम धूमधाम का अर्थ होता है बड़े ज़ोर शोर से। राख राख का मतलब होता है बच्चों किसी चीज़ के जलने के बाद बना पाउडर। बच्चों, जब कोई चीज़ नष्ट हो जाती है या जल जाती है तो क्या शेष बचता है? राख। उसी के पाउडर को हम कहते हैं राख। बच्चों, मैंने इन शब्दों को अर्थ आपको बता दिया। अब इन्हीं शब्दों से हम वाक्य निर्माण बनाना सीखेंगे। तो आइए बच्चों, मैं आपको बताता हूँ। राख। राख शब्द के अर्थ मैंने आपको पहले ही बता दिए हैं और मैंने आपको पुनः बता रहा हूँ, राख का मतलब होता है जब कोई जलकर नष्ट हो जाती है तो उसका बचा हुआ अवशेष राख कहलाता है। तो बच्चों, राख का वाक्य बनेगा, मेरी गेहूँ की फ़सल जलकर राख हो गई। देखो बच्चों, बड़े आसानी से हमने वाक्य बना लिया। आप भी अपनी भाषा में कोई वाक्य बना सकते हैं। आगे, मशहूर, प्रसिद्ध। बच्चों, वाक्य बनेगा, ताजमहल विश्व में मशहूर इमारत है।
चालाकी। बच्चों, वाक्य बनाएँगे, दुकानदार बहुत चालाक होते हैं। आसानी से बन गया ना वाक्य। देखिए, दुकानदार बहुत चालाक होते हैं। आगे, हाजिर जवाबी। हाजिर जवाबी का मतलब बच्चों होता है तुरंत जवाब देना। हम इसका वाक्य बनाएँगे, बीरबल हाजिर जवाबी थे। बच्चों, आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा, बीरबल तुरंत उत्तर दे देते थे। हाजिर जवाबी मतलब होता है तुरंत उत्तर दे देते थे। चैन। चैन का मतलब होता है आराम। माता जी काम करने के बाद चैन से सोती हैं। वाक्य सरल है ना? माता जी काम करने के बाद चैन से सोती हैं। असंभव। असंभव का मतलब जो संभव न हो, आ माने नहीं, संभव माने संभव, तो जो असंभव ना हो। इसका हम बच्चों वाक्य बनाएँगे, परिश्रमी व्यक्ति के लिए कोई काम असंभव नहीं है। आगे धूमधाम। बच्चों, धूमधाम का मतलब बड़े जोर शोर से, खुशी से। उत्तर भारत में होली धूमधाम से मनाई जाती है। बच्चों, हम सब जानते हैं कि हमारे यहाँ होली का त्यौहार बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। आगे विजयी भाव। बच्चों, इसका वाक्य बनाएँगे, उसके चेहरे पर विजयी भाव साफ दिख रहा था। अगला वाक्य है, शब्द है मदद। मदद का मतलब होता है सहायता। बच्चों, हम वाक्य बनाएँगे, हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए। हाँ, आप अपना वाक्य भी बना सकते हैं इसी प्रकार से, हमें बूढ़े व्यक्तियों को सड़क पार कराने में मदद करनी चाहिए। इस प्रकार से आप एक एक वाक्य मैंने आपको बताकर सिखा दिया है, आप इसके कई वाक्य अपने आप बोल सकते हैं। बच्चों, अगला शब्द है मंजूर। शिक्षक ने हमारी बात मंजूर कर ली। कभी-कभी हम सर से निवेदन करते हैं, सर हमारा इस तरह कर दीजिए, यहाँ गेम खिला दीजिए इस पीरियड में, तो सर नहीं मानते, लेकिन बाद में जब आप लोग बहुत मजबूर करते हैं तो टीचर मंजूर कर लेते हैं कि ठीक है आइए। इसी को कहते हैं शिक्षक ने हमारी बात मंजूर कर ली।
समस्या, मेरी समस्या का हल केवल आप ही कर सकते हैं। बच्चों, वाक्य सरल है, इसी प्रकार से आप भी बना सकते हैं। वापस, वह दो दिन बाद दिल्ली से वापस लौट आया। वह दो दिन बाद दिल्ली से वापस लौट आया। बच्चों, अगला शब्द है चिंता। वर्षा होने पर किसान चिंता नहीं करते। यदि वर्षा नहीं होती है तो किसान बहुत चिंता करता है, लेकिन जब वर्षा हो जाती है तो किसान किसी प्रकार की चिंता नहीं करते हैं। बच्चों, अगला शब्द है रवाना करना। मैंने रेलगाड़ी से अपनी बेटी को रवाना किया। रवाना करना, भेजना। तो हमने वाक्य बना लिया सरल सा, मैंने रेलगाड़ी से अपनी बेटी को रवाना किया। बच्चों, चकित, टिड्डियों के दल को देखकर मैं चकित रह गया। आप लोगों ने भी देखा होगा टिड्डियों का दल। तो टिड्डियों के दल को देखकर मैं चकित रह गया। अगला शब्द है संदेश, सूचना या खबर देना। पुराने समय में कबूतरों से संदेश भेजे जाते थे। बच्चों, आपको पाठ में पढ़ाया गया है ना, पुराने समय में कबूतरों के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान संदेश भेजे जाते थे। बच्चों, आज इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।